यहाँ पर HSBC की बात करें तो उनको काफ़ी पॉजिटिव है वो Indian markets को लेकर, ओवरवेट है इनफैक्ट Indian markets पर, लेकिन उन्होंने कहा है कि 10 बड़े रिस्क हैं, अगर इसमें से कोई भी रिस्क एलिवेट होता है तो यहाँ पे थोड़े कंसर्न्स देखने को मिल सकते हैं। उनका कहना है कि पिछले 15 सालों में से 13 साल भारतीय बाजार ने पॉजिटिव रिटर्न्स दिए, वैल्यूएशन थोड़े हाई लेवल पर है जिसकी वजह से रिस्क को भी नोट डाउन करना ज़रूरी है। 10 रिस्क उन्होंने बताई है। पहली रिस्क उनका, पहली रिस्क जो उन्होंने बताई उनके रिपोर्ट में वो यही है कि बैंक्स की जो क्रेडिट कॉस्ट में बढ़त देखने को मिल रही है वो एक स्ट्रेस का कारण यहाँ पर देखने को मिल सकता है। दूसरा उनका पॉइंट है कि डिपॉजिट ग्रोथ में जो स्लो डाउन देखने को मिला है, क्योंकि सारा का सारा पैसा बाजार में आते हुए नजर आ रहा है, इक्विटी मार्केट्स में नजर आ रहा है, वो भी एक कंसर्न बैंक्स के लिए होता हुआ दिख सकता है। प्राइवेट केपेक्स पर उनका कहना है कि यहाँ पर जो प्राइवेट केपेक्स है उसकी जो धीमी, उसकी जो गति है वो थोड़ी स्लो डाउन होती हुई नजर आ रही है, वो धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है। फॉरेन निवेश, जो फॉरेन से जो निवेश आता है हमारी कंपनीज में, वहाँ पर भी स्लो डाउन थोड़ा देखने को मिला है। ग्रामीण डिमांड में दिक्कतें बरकरार हैं, यहाँ पे कोई इंप्रूवमेंट उन्हें नहीं नजर आ रहा है। साथ ही साथ उनका दूसरी तरफ ये भी कहना है कि अर्बन में कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो पांच बड़ी रिस्क उन्होंने बताई है। छठी रिस्क उनका ये कहना है कि जो अर्निंग्स ग्रोथ है वो भी स्लो डाउन होती हुई नजर आ रही है। कॉर्पोरेट एलिगेशंस के मामले लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और मैक्रो रिस्क लगातार बनी हुई है, चाहे वो कोई भी रिपोर्ट हो, कोई भी कंसर्न हो मैनेजमेंट कॉर्पोरेट गवर्नेंस को लेकर, वो भी बदलाव। और साथ और एक और बड़ी रिस्क उन्होंने जो नोट डाउन किए वो है रेगुलेशंस में जो चेंजेस लगातार आरबीआई या सेबी की तरफ से कोई भी रेगुलेटरी चेंजेस होते हैं उसका भी इम्पैक्ट बाजार में देखने को मिलता है। हालांकि फिलहाल HSBC ओवरवेट है बाजार पर, उनका कहना है कि बैंक्स की बैलेंस शीट अभी भी मजबूत है, लेकिन अगर कोई भी कंसर्न यहाँ से बढ़ता है तो वो एक कंसर्न हो सकता है, लेकिन अभी तो पॉजिटिव है, 10 रिस्क पर उनकी नज़र बनी हुई है।
हम्म तो ये है आपके लिए कुछ बड़े रिस्क भी हैं इस समय जहां पर आपको रखनी है नज़र। वैसे बाजार पॉजिटिव है, चीज़ें अच्छी चल रही हैं, बट कुछ रिस्क भी आने वाले समय में आ सकते हैं जिसके लिए थोड़ा सतर्क रहना ज़रूरी है।